राइपूर से बड़ी खबर मुख्यमंतर विश्णु देप साय आज कई कारिक्रमों में शामिल होंगे आज कई कारिक्रम उनके प्रिस्तावित हैं सक्ति में भी कारिक्रम है इसमें भी मुख्यमंत्रे हिस्सा लेने पहुंचेंगे इसके लाबा नवा रायपुर में दीपा बली का मिलंच सम्हारो है इसमें भी हिस्सा लेंगे तो नए सीम हाउस में ये दीपा बली का मिलंद सम्हारो होने जा रहा है शाम पांच बजे चंद्रपुर रवाना होंगे इसके साथ इछे बजे माच चंद्र हासिनी देवी बंदिर में दर्शन करेंगे मा महाननदा इसके अलाबा गंगा महाननदी महारती में भी जो महुस्ब होना है उसमें शामिल होंगे शाम साले साथ बजे सक्ती से राइगण जाएंगे रात आड़ बजे राइगण पहुँचकर रात ले विश्राम करेंगे इस बक्ती की बड़ी ख़बर बड़ी जान करेंगे सक्ती के कारिक्रमों में शामिल होंगे इसके साथ ही अन्य कारिक्रमों में भी हिस्सा लेंगे दीपाबली का मिलन समहारो है सीम हाउस में उसमें भी उख्यमंत्री की मौजूद्गी देखने को मिलेगी तो छे बजे मा चंद्र हासिनी देवी मंदिर के दर्शन किये जाएंगे कूजा अर्चना की जाएगी मा महानन्दा महानदी मारती महस्सब में भी शामिल होंगे तो इस वक्त की बड़ी जानकारी रात आड़ बजे राइगर पहुंचकर रात्रे विश्राम किये जाएगा इसके साथ ही कई कारिक्रमों में मुख्यमंत्री आज शामिल होंगे संबादाता शिवम दूबे हमारे साथ जुड़ चुके हैं शिवम मुख्यमंत्री विश्रुदेव साय के आज कई कारिक्रम प्रिस्तावित हैं नवार आइपूर में दीपावली का मिलन समहारो है सीम हाउस में जब से शिप्ट हुए हैं उसके बाद पहला ये दीपावली का मिलन समहारो कितना खास कितना महद बपून देखे आज का जो मुख्यमंत्री विश्रुदेव साय का है प्रोटोकॉल जारी हो चुका है और तमाम प्रोटोकॉल के हिसाब से आज वो रायपूर, नया रायपूर के दौरे पर रहेंगे और इसे के साथ-साथ वो रायगर के दौरे पर रहेंगे नया रायपूर में जहां उनका जो नया निवास है, नया मुख्यमंत्री निवास है वहाँ पे पिछले मैंने ही पूजा अर्चना करके सियम विश्रुदेव साय ने वहाँ पे सिफ्टिंग कर ली है हलक कि अभी वहाँ पे उनका रहना नहीं हो रहा है, लेकिन जित्ते भी कारक्रम हैं वो वहीं से ही संचालित हो रहे हैं और आज भी जो दीपावली मिलंस हमारो है जिसमें तमाम विश्रुष्ट अतितियों को इनवाइट किया गया है, पत्रकारों को इनवाइट किया गया है वहाँ पे ये दीपावली मिलंस हमारो होगा, सियम सबसे चर्चा करते होए नजर आएंगे सबसे बाज़ीत करते हुए नजर आएंगे देपा वाली की बधाई देते हुए नजर आएंगे और आज जो तुलसी पुजा है इसकी भी बधाई देते हुए सीम विश्ण देफ साया नजर आएंगे अगर प्रोटोकॉल की बात की जाए तो प्रोटोकॉल उनका जो जारी हुआ है वो आज 12 बजे अपने पुराने CM हाउस से और नए CM हाउस नायर आपूर के लिए रवाना होंगे वहाँ पर वह साड़े 12 बजे पहुचेंगे और वहाँ पर देपावली समारो होगा जो साड़े 12 बजे से लेकर के एक बज़े तक देड़ बज़े तक होगा और इसके बात का जो उनका समय है वो आरक्षित रखा गया है देड़ बज़े से लेकर के चार बज़ के पंदरा मि यानि इस बीच में जो वी वी आईपी हैं या फिर राजी की विशिस्ट अतिति हैं या राजी की जो अच्छे दिगज नेता हैं उनसे वो मुलाकात करके और दीपावली की शुब कामना है देते हो नजर आएंगे और यह जब दीपावली समारो हो जाएगा दीपावली मिलन करते हो नजर आएंगे इसके बाद वहां पर मंदिर रशन करते हो नजर आएंगे और इसके साथ साथ जो महा आरती है गंगा महा नदी आरती है वो उसमें शामिल होते हो नजर आएंगे वहां शिर्कत करते हो नजर आएंगे और माता की पूजा आर्चना करके प्रदेश की कुछाली की कामना करते हो नजर आएंगे इसके बाद का जो उनका समय है वो आठ वजे से रात्री विश्राम रायगर में ही होगा वहाँ पे भी वो जब रात्री विश्राम करने के लिए पहुंचेंगे वहाँ पे भी कुछ नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं और जो राज की जो योजनाय हैं उसको लेकर करके चर्चा कर सकते हैं और इसके बाद कल का जो उनका कारक्रम है राइगार से वो जश्पूर रवाना होंगे क्योंकि कल जश्पूर में एक बड़ा कारक्रम है बड़ा एक पदियात्रा करने वाली है बीजेपि और जो डॉक्टर मंसुत मांड प्रद्यात्रा कुल मिलाकर जन्जाति गौरफ को बढ़ाने के लिए होगी और यह यात्रा करीबन साथ किलो मीटर वहां पे कल चलेगी और इसके बाद पूरे प्रदेश भर में यात्रा चलेगी तो सीम का प्रोटोकॉल जारी हो चुका है सीम आज राइगर दोरे पर भी रह बना होंगे जी बिल्कुल शिवम महदबपून जानकारी आपने दी बने रहे हमारे साथ